हेलो गाइस, नमस्ते। Beauty विद मोनिका चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आप सब लोग बताइए कि आप सब लोग कैसे हैं। I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे, अच्छे रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, यही मैं कामना करती हूँ दिल से। और आज मैं पॉलीथीन से आपके चेहरे को चमकाऊंगी। बहुत ही अच्छी रेमेडी है। आप सोचोगे पॉलीथीन से ना, हाँ पॉलीथीन से आज आपका चेहरा चमक जाएगा। मिनटों का काम, घंटों का काम, <laughs> सॉरी घंटों का काम मिनटों में होगा। एक इतनी अच्छी रेमेडी लेकर आई हूँ आज मैं आपके लिए। अगर आप जल्दी ही रिजल्ट चाहना चाहते हैं तो आपको हफ्ते में दो, दो या तीन बार इसको यूज़ कर सकते हैं, कोई साइड इफेक्ट नहीं है। बिल्कुल सिंपली आपको यूज़ करना है, कुछ भी बाहर से लाने की ज़रूरत नहीं है, सब चीज़ घर में मिल जाएंगी। तो चलिए झटपट बनाते हैं, लेकिन उससे पहले अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें प्लीज़ प्लीज़ गाइस, बहुत ज़्यादा सपोर्ट करें। आप कुछ भी सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, प्लीज़ प्लीज़ एक लाइक से आपके मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है। और वीडियो अच्छी लगे या बेकार लगे, जैसी भी लगे, आप प्लीज़ अपने कमेंट ज़रूर करें और लाइक डिसलाइक भी ज़रूर कर सकते हैं। अगर आपको कुछ भी गलती नज़र आती है तो वो भी आप मुझे बता सकते हैं। लेकिन आज की रेमेडी बहुत ज़्यादा उपयोगी है, आप उसे करना बिल्कुल ना भूलेंगे। तो चलिए इसको बनाते हैं। और
तो इसके लिए ले लेंगे थोड़ा सा पका हुआ पपीता। आपको पपीता लेना है, एक चम्मच दही ले लेना है और एक चम्मच डाल देना है इसमें हनी, बस और कुछ नहीं डालना है। बस अब इन तीनों चीज़ों को मिलाकर पीस लेना है और इसका एक पेस्ट बना लेना है। तो देखिए हमारा पेस्ट बनकर हो गया है तैयार।
तो देखिए ये बनकर हो गया है तैयार।
तो देखिए हमारा सीट मास्क हो गया है तैयार। बहुत ही महंगे महंगे मिलते हैं मार्केट में, तो आप इस तरह से घर पर सीट मास्क बना सकते हैं।
और इसको आप क्या करेंगे, सिंपल कुछ नहीं, बहुत झटपट रेमेडी लेके आती हूँ आपके लिए, बहुत छोटी छोटी, जिससे आपको कोई दिक्कत ना हो।
और आज पॉलीथीन से ही आपका चेहरा चमकेगा, मैं आपको यकीन दिलाती हूँ। तो बस इसको इस तरह से अप्लाई कर लेना और पपीते के बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा है हमारी स्किन के लिए।
इसको अपने फेस पर लगा लेना है
जिनकी स्किन पर बहुत ज़्यादा कालापन है ना, वो रोज़ पपीता लगाएँ इस तरह से, मतलब इस मास्क को रोज़ लगाएँ आप हफ्ते में।
इस तरह से।
ज़्यादा नहीं लगा सकते हो तो हफ्ते में दो बार लगाएं। आपकी जितने भी चेहरे पर कालापन है, गंदगी है, पिंपल्स के दाग धब्बे हैं, सब दूर हो जाएंगे। बहुत ही ज़्यादा मदद करता है हमारी स्किन को निखारने में। और जिनकी ऑयली स्किन है ना, उनके लिए तो ये समझ लिए एक रामबाण का उपयोग करेगा। तो देखिए इस तरह से मैंने एक पॉलीथीन का सीट मास्क काट लिया है और इसको अब इसके चेहरे, अपने चेहरे पर हम इस तरह से लगा लेंगे। और आप इसको पंद्रह मिनट तक लगा रहने दें और उसके बाद आप दे, दे, देखेंगे अमेजिंग रिजल्ट मिलेंगे। मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ इस फेस मास्क को लेकर, आप ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही अच्छा है। तो मैंने भी इसको पंद्रह मिनट रखा था और पंद्रह मिनट बाद आप देख सकते हैं चेहरा एकदम से खिल उठेगा। अभी मैं आपको क्लीन करके दिखाऊंगी, आप चाहें तो डायरेक्टली अपना फेस वॉश करके आ सकते हैं या फिर इस तरह से टॉवल से भी साफ़ कर सकते हैं। आप देख सकते हैं स्किन कितनी चमक चुकी है, बहुत ही अच्छी हो जाएगी। अगर फर्स्ट एप्लीकेशन से ये रिजल्ट है तो सोचिए आप अगर हफ्ते में दो या तीन बार यूज़ करेंगे तो आपकी स्किन कितनी ज़्यादा साफ़ होने वाली है। तो बिल्कुल भी इस वीडियो को स्किप नहीं करना है, आपको ज़रूर देखना है, उस रेमेडी को बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। ज़रूर ज़रूर ट्राई करें प्लीज़, मैं आपसे बार बार रिक्वेस्ट कर रही हूँ, तो इसे ज़रूर ट्राई करें। और देखिए इसको पंद्रह मिनट बाद मैंने वॉश कर दिया और आप स्किन देख सकते हैं कितनी अच्छी है। और इस तरह के सीट मास्क को आप फेंकेंगे नहीं, इसको धोकर रख लें और फिर कभी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और लास्ट में लगाऊंगी मैं गुलाब जल थोड़ा सा अपने चेहरे पर बस।
बाकी कोई मॉइस्चराइज़र नहीं लगाना, कुछ नहीं लगाना, बस गुलाब जल रखकर आपको छोड़ देना है और आप स्किन देख सकते हैं कितनी ग्लो कर रही है। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगे अच्छी लगी तो लाइक करें, अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। और आप चीक्स देख सकते हैं कितने ग्लो कर रहे हैं, तो आप भी अपनी स्किन को ग्लो बनाइए और हेल्दी बनाइए। तो फिर मिलेंगे आपको एक नेक्स्ट रेमेडी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।